यथार्थ सरला ने क्यूं किया था शादी के लिए मना सरला आंटी के सहयोग से ही उसे एक फ्लेट में बतौर पेंग गेस्ट स्थान मिला था इस पार्टी में आने के लिए सरला आंटी ने ही जोर दिया था वो पार्टी की गहमा गहमी से अलग थलग शीतल पेका गिलास एक किनारे की कुरसी पर बैठी, थी, अचानक अपने सामने कुरसी खीच कर बैठे, शक्स को उसने ध्यान से देखा, मुझे पहचाना, मैं भगवान दास, उस शक्स ने पूछा, हाँ, हाँ, उसने कहा, उस शक्स को तो वह भूल, ही नहीं सकती थी, दस वर्ष पूर्व वह और इस प्रकार संकोच में बैठा था मानो, कोई दुलहन हो, इलाहबाद विश्व विद्यालय की, तेजतरार मोहना के सामने उसके बोलने की क्षमता, जैसे समाप्त हो गई थी, नाम पूछने पर जब उसने, अपना नाम, भगवान दास, बताया तब वह खूब, हंसी थी और आहत्व अपमानित भगवान दास, चुपचाप बैठा रहा था, बाद में मोहना ने घर वालों से कह दिया था कि उसे, ऐसे दब्बू, भूंदू भगवान के दासों में कोई दिल्चस्पी, नहीं है, वह पहले प्रशासनिक सेवा में जाना चाहती, है, किन्तु आज दस वर्ष बाद भगवान दास पूरा, सामर्थ्यवान पुरुष लग रहा था, उसकी भेदती, द्रिश्टी का वह सामना नहीं कर पा रही थी, बातचीत, से पता चला कि वह बैंक मेनेजर हो गया था, उस, के द्वारा बताने पर कि वह सिचाई विभाग में बतोर, स्ट से कहा और जाने के लिए उठ खड़ी हुई, वहां रुखना उसे, अब भारी लग रहा था, सरला आंटी से इजाजत लेकर जब, वो अपने कमरे में लोटी तो दरवाजे का ताला खोलते हुए, उसके हाथ काम प्रहे थे, सर्व प्रथम आयने में उसने स्वयम का अवलोक किया, तीस वर्ष की उम्र में भी वह सुंदर और कमनिय लग रही थी, इससे उसे कुछ संतोश का अनुभाव हुआ, बिस्तर पर लेटते ही उसका दिमाग अतीत में भटकने लगा, वह माँ बाप की इकलोती पुत्री वह दोनों भायों की लागली छोटी बहन थी, पढ़ उसके लिए प्रयतन भी कर रही थी किन्तु विश्वविद्यालय के रंगीन वातावरन और सहशिक्षा के आकर्शन ने उसे मनचली बना दिया था, साथी छात्रों द्वारा दिये गए कमेंटों से उसे रोमांच का अनुभाव होता था, अता मानसिक भटकन का दौर गया, मोहना अपनी उन सहेलियों को हिकारत भरी नजर से देखती, जो शादी करके बच्चे पाल रही थी, विवाहो प्रांत रोटी, बना कर घर में जीवन व्यतीत करने वाली स्त्रियां, उसे गुलामी की प्रतीक लगती, उसके संपर्क में, आने वाले लोग जब उससे पूछते की वह शादी, कब तक करेगी तब वो कहती की पढ़ाई पूरी कर, कि नौकरी में जमने के बाद ही वह इस बारे में सोचेगी, उस दोरान आये सभी रिष्टे उसने बेदर्दी से ठुकरा दिये, थे, अता घर वालों ने उसे उसकी मर्जी पर छोड़ दिया, थ उसने प्रशासनिक सेवा की प्रतियोगिता परीक्षा में दो बार प्रयास किया किंतु असफल रही, हार कर, वो बैंक की नौकरी के लिए कोशिश करने लगी, किंतु वहां भी सफलता हाथ न लगी, उसकी लगभग सभी सहेलियों ने विवाह करके घर बसा, लिए किंतु किसी मामूली पुरुष से विवाह करना कबूल ना था, महना को ऐसे लोगों और ऐसी व्यवस्था से भी, घरिना थी जो एक लड़की की सारी खूबियों वह योग्यता को शादी के मापदंड पर तोलते थे, वह शादी की एहमियत समझती थी लेकिन मन के मुताबिक आदम मिलने पर इसे छोड़, देगी किन्तु बाद में यही नौकरी उसकी नियती बन गई, कई वर्ष बाद इस शहर में स्थाना तरन होने तक, सब कुछ शांत वा घटना विहीन चल रहा था, किन्तु भगवांदास से हुई भेचने मानो शांत जल में कनकड फेक दिया था, उ मोहना की भगवांदास से कई बार, भेच हाई उसने उसे सकटर पर लिफ्ट भी दी साथाथ साथ, भेच हुई, उसने उसे स्कूटर पर लिफ्ट भी दी, साथ साथ, काफी भी पी, इसके अलावा भगवांदास अकसर, उसके छोटे से कमरे में भी पहुंच जाता, मोहना क भगवानदास का इत्तिफाकन या जानबूज करेस प्रकार मिलना उसमें रुची जाहिर करना अच्छा लगता कभीक भी वह उसके शरीर या चेहरे पर प्रशासनिक द्रिश्टी डालता कभी उसके कपडों को आकर्शक बताता मोहना एक अंजाने आकर्शन की गिरफ्थ में आ गई थी वर्शों पहले उसके उंचे उलते ख्वाबों ने जिस व्यक्ति को नाकाबिल सिधा कर दिया था आज रिदय उसे अपनाने को उत्सुखो उठा था वह बेसबरी से उसके उस विशेश प्रस्ताव की प्रतीक्षा कर रही थी जो उन्हें एक अटूट बंधन मे बांध देता एक रात ममी ने मुहना को फोन करके कहा मुहना तेरे रंजन चाचा की लड़की चम्मो आजकल लखनव में ही रह रही है उसका जेट ललित अभी दो सप्ता पूर्व स्थानांतरन के बाद वहां पहुचा है वो अपर पुलिस अधीक शक है शादी के तीन महीन के अंदर ही किसी कारणवश उसका तलाक हो गया था उस घटना के दस वर्ष बाद अब वो पुना विवाह का इच्छुक है चम्मो ने ही सब कुछ बताया तू कल ही जाकर चम्मो से मिल ले मम्मी तुम्हे वहां बैठकर भी चैन नहीं है क्या मुहना उखड कर बोली देख म मुहना तू कोई बच्ची नहीं है सब कुछ समय से अच्छा लगता है शादी ब्याह की भी एक उम्र होती है क्यूं क्या हो गया है मुझे बूरी हो गई हूँ इस उम्र तक शादी नहीं हुई तो क्या किसी से भी शादी कर लूँ वो फोन पर ही चीखने लगी मुहना माम आप बच्चों को राह दिखाने के लिए सदैव जीवित नहीं रहते तुम चंपो का पता लिखो कहने के बाद मम्मी ने उस चंपो का पता बताया मम्मी के ठंडे नाराजगी भरे स्वर ने मुहना को सयत कर दिया उसने चुप चाप पता लिख लिया चंपो उसकी चचेरी बेहन थी, बच्चपन से ही वे एक दूसरे की प्रतियोगी थी, उन में जरा भी नहीं पत्ती थी, छम्मो अनिंद्या सुन्दरी थी, उसका विवाह एक करोर पती परिवार में हुआ था, वो मोहना और उसकी महत्वा कांक्षाओं का अक्सर मजा कुडाती थी, मोहना उससे द अपनी विवश्ता पर उसे रोना, आया किन्तु उसे चम्मो के घर जाना ही था अन्य था, मम्मी बेहद नाराज हो जाती, अगले दिन मोहना ने कार्याले से चुट्टी लेली और चम्मो के घर जाने के लिए तयार हो गई, वो तयार होकर खुद, कोहाइने में निहार ही र मसले पर बात के लिए आप से मिलूंगा, कार्याले के बाहर मेरा इंतजार करियेगा, भगवान दास, मोहना के अधरों पर मुसक राहटा गई, उसे लगा कि ये विशेश मसला अवश्य ही, विवाह का प्रस्ताव होगा, वो चम्मो से मिलने, उत्साह से चल पड़ी, चम्म तो बसों में धक के खाती है और चम्मो मौज, उलाती है, ठंडी सांस लेकर उसने घंटी दबा दी, दर्वाजा वर्दी धारी नौकर ने खोला, वो आदर से उसे बैठा कर अंदर चला गया, कुछ देर में चम्मो, वहां आय, उसे देख कर मोहना आसमान से जमीन, पर गिर दुगली पतली चम्मो की तुलना वह सामने, खड़ी भीमकाय महिला से बिलकुल नहीं कर पा रही थी, उसकी कमर, गले, हाथों, बाहों पर अतिरिक्त, मास की थेलियां लटक रही थी, मोटापे के कारण, दोनों बाहे शरीर से अलग फैले अंदाज में जूल रही थी, मु दंग्यात्मक लहजा मोहना को अपमांजनक लगा, यह मुटली सोच रही होगी, कि मैं उसके जेट से विवाह के चक्कर में भागी, चली आ रही हूँ, मोहना ने सोचा, लेकिन नपे तुले, लहजे में बोली, मम्मी ने तुम से मिलने को कहा था, इसलिए चली आए, खेर, तुम सुनाओ, आज कल, क्या खापी रही हो, तुम्हारा तो काला कल्प हो गया है, पल भर के लिए छम्मो का चेहरा उतर गया लेकिन, संभलते हुए उसने घमंद भरे लहजे में कहा, सेट, मनसुख नारायन की एकलोती बहु भला क्या, खाएगी पेगी, यह कोई पूछन की बात है, तुम्हारी तरह मुझे रोटी की चिंता तो है नहीं इसलिए थोड़ा, मास चग गया है शरीर पर, खेर, तुम सुनाओ, किसके इंतजार में आभी तक क्वारी बैठी हो, मोहना तिल मिला गई, लेकिन संतुलित लहजे में बोली, किसी की प्रतीक्षा में कुव प्रिस्थितियां ही कुछ ऐसी बन गई की शादी की नौबत नहीं आए, मोहना के रुख से चम्मो भी नर्म पड़ गई, उसने कहा, मोहना, ये तेरे लिए खुशी की बात है, कि ललित भाई साहब से तेरे रिष्टे की बात चली है, यदि वो तुझे पसंद कर लेते हैं तो जट से, विवा की तयारी शुरू दे, चम्मो की बात को मोहना खिन भाई से सुनती रही, उसे चम्मो के डी, वाई, एस, पी, जेट में तनिक भी, रुची ना थी, तभी नौकर चाय के लिए बुलाने आया, चम्मो ने घुटनों पर बल दे कर एक छोटे से उफ के जने वाली सुन्दर दुबली पतली चम्मो याद, आय मोहना को, दीदी की शादी में मंगल गीतों में, ठुमकती चम्मो को देख कर ही तो स्वरूप मोहित हो गया था, फिर उनकी शादी भी हो गई थी, सुन्दर चम्मो का रूप, गर्व और व्यांग्यात्मक बातें, मो विश्वास से भरी मुखाकृती को दबी छिपी, दृष्टी से देख रही थी, चाय क्या अच्छी खासी दावत का इंतजाम था, मोहना को खाने के लिए कहकर चम्मो विभिन, तश्तरियों में सजी मिठायों पर तूट पड़ी, पिज्जा, कचोडियां, कटलेट जैसे व्यंजनों से मेजटी पड़ी, थी, चम्मो की खुराक ने उसकी वर्तमान सेहत का, राज खोल दिया, तभी भारी बूटों की आवाज से घर गूंज उठा, मोहना चौक कर बूटों की आवाज की दिशा में, देखने लगी, एक छे फुट उचा व्यक्ती बेजे जख, अ आचल सिर पर डालने का उपक्रम किया, ओ, अच्छा कह कर वो मोहना के बिलकुल, बगल की सीच पर बैठ गया, एक भरपूर नजर उस, पर डालकर वो खाने में जुट गया, अपर पुलिस, अधीक शक की वर्दी उसके मजबूत शरीर पर जंच रही थी, सिर पर घने बाल है, कनप्ती के सफेद, बालों को छिपाने का यत्न नहीं किया गया था, मोटी मून्षे और जुड़ी भवे उसकी सक्त प्रवरिती को सिधा कर रही थी, आप यहां अकेली रहती हैं, अचानक ललित ने पूछा, जी, मोहना ने संक्षिप्त उत्तर दिया, तब तो आपकी शामे हम लोगों के साथ बीतनी, चाहिए उसने अर्थपूर्ण स्वर में कहा, मोहना ने उत्तर नहीं दिया, उसकी चुप्पी पर ललित ने लापर वही से कंधे उचकाय और चाय सिप करने लगा, नाश्ते के बाद वह वहां से चला गया, उसमें अपने रुत्बे की हेक मोहना शाम तक वहां ठहरी, अंधेरा होने से पहले वह उठ खड़ी हुई, चम्मो उसे छोड़ने बाहर आई, लान में ललित चैक की शर्ट और जीन्स पहने अपने माताहतों से घेरा बैठा कुछ फाइले देख रहा था, उसके होटों पर सुलगती सिगरेट थी, मोहना क देख कर उसने सिगरेट फेक दी और उसके पास गया, मोहना जी आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा, ललित ने कहा, मुझे भी मोहना ने अपचारिकता निभाए, मैं आपसे मिलकर कुछ महत्वपून फैसले करना चाहता हूँ, क्या कल हम पुना मिल सकते हैं, उसने आगरा किया, मोहना हिचकिचा गई, वो ललित से पुना मिलना, या बात करना चाहती ही नहीं थी, उसे भगवान दास से मिलकर कोई महत्वपून निर्नय करना था, मगर इस तरह किसी के अनुरोध को नकारना असभयता होती इसलिए भरसक नम्रह होकर उसने कहा, कल शाम को यदी मौ का मिला तो मैं फोन कर दूंगी, ओ, के, ललित ने कहा, उसका चेहरा उतर गया, वो उल्टे पैर अपने सहयोगियों के पास लोट गया, हाथ आये अच्छे आवसर को गवाना सरासर, मूर खता है, मोहना, भाई साहब ने तो तुझे पसंद भी कर लिया था, छम्मो ने उद बाकी है, मुझे तो लगता है कि तेरे भाग्य में अविवाहत रहना ही लिखा है, ताई जी के कहने, पर मैं बेमतलब में इस जमिले में फंसी, छम्मो ने नाराज स्वर में कहा, तुम्हारी शुभेच्छा के लिए धन्यवाद, मैं फोन करूंगी, कभी मेरे कमरे में भी ही मकान मालकिन मिल गई, आज तो बहुत अच्छी लग रही हो, आफिस नहीं, गई थी क्या, कहां से आ रही हो, कजिन से मिलकर आ रही हूँ, मोहना उनके प्रशनों की बोच्छार से घबरा गई, ये बताए, कोई मुझ से मिलने आया था क्या, हाँ, भगवान दास आया था अच्छा अच्छा, वो तो कल मिलने आने वाला था, आज ही चला आया, मोहना, भगवान दास को तुम कैसे जानती हो, कई वर्श पहले उससे मिली थी, अब यहीं भेच हुई है, इन वर्शों में तुम लोग एक दूसरे से नहीं मिले, नहीं, लगभग दस वर्श बाद हम मिल रहे हैं, मोहना, भगवान दास अक्सर तुम से मिलता है, मुझे लगता है तुम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हो, आप ठीक समझ रही है आंटी, इसलिए कोई निरने लेने के लिए वो आने वाला है, क्या ये तुम अच्छा कर रही हो, मेरा मतलब भगवान दास के बीवी बच्चों से है, क्या उनके साथ अन्याय नहीं हो रहा है, क्या वह विवाहित है, मकान मालकिन की बात सुनकर मोहना को जोरदार जटका लगा, मुझे आश्चर्य है, तुम इतनी महत्वपून जानकारी के बिना उससे मिलती रही हो, मकान मालकिन के स्वर में करकरा दरसल मोहना को भगवान एक सुख़ग सपने सा लगा था, वो जानबूज कर उन अप्रिय सवालों से अन्भिग्य रहना चाहती थी जो उसके सपने को तोड़ देते, फिर भगवान दासने स्वयम भी तो कुछ नहीं बताया, उसे लगा होगा कि वो जीवन के उस पुरुष साथी ही संतोष के लिए परियाप्त होता है, वो उससे फ्लट कर रहा था, घर में पतने बच्चे थे और वो उसे मनोरंजन के साधन के रूप में इस्तिमाल कर रहा था, मकान मालकिंग गौर से मोहना की उड़ गई रंगत और लाल आँखों को देख रही थी, उ पुना चुपचाप कमरे में आ गई, वह बहुत देर तक सोती रही, उसे कई बार वक्त के था पेडूं से मार्मिक आघात लगा था, जिसने उसके स्वाभिमान को क्षत्विक्षत कर दिया था, परन्तु आज की घटना से, तो उसका विश्वास ही डोल गया, उसका विवे कर पाएगी, अचानक कुछ सोच कर मोहना जटके से उठी, उस ने आसु भरे चेहरे को इस तरह पोंचा जैसे जीवन से अवसाद को पोंच रही हो, कमरे से निकल कर वह मकान मालकिन की बैठक में पहुची, वहां कोई नहीं था, उसने फोन पर नमबा घुमाया, उधर से ज भारी भरकम स्वार ने, हेलो, कहा वहुसी की, अपेक्षा कर रही थी कि वही रिसीवा उठाए, वह, ललित ही था, मोहना ने कहा, ललित साहब, आप, महत्वपूर्ण फैसले के लिए मुझ से मिलना चाह रहे, थे, मैं कल शाम आपकी प्रतीक्षा करूंगी, तो मुहतर्मा को मौका मिल गया, बंदा कल हाजिर हो, तो मुहतर्मा को मौका मिल गया, बंदा कल हाजिर हो जाएगा, ललित की जीवन से भरपूर आवाज, ने मुहना के कानों में नव जीवन की घंटियां बजा दी, एक रिष्टा ऐसा भी क्या हुआ था मिस्म्रिनालिनी ठाकुर के यो ये था तो शहर का एक बोईस कालेज, अर्थात लड़कों का कालेज, लेकिन पढ़ाने वाले, शिक्षकों में आधे से अधेक संख्या महिलाओं, की थी, लेडीज क्या थी, रंग बिरंगी, एक से बढ़, कर एक नहले पे दहला वाला मामला था, इन, रंगों में मिस् भाग्य टीचरों में गिनी जाती थी, अपने विशे पर उन्हें महारत हासिल था, फिर, रुआब ऐसा की लड़के पुरुष टीचर्स का पीरियड बंख कर सकते थे, मगर मिस्म्रिनालिनी ठाकुर के पीरियड में उपस्थिती अनिवारिय थी, लड़का मिस्म्रिनालिन का शागिर्ध हो और कालेज में होते हुए उनका पीरियड मिस्करे, ऐसा बहुत कम ही होता था, इस लिहाज से मिस्म्रिनालिनी ठाकुर भाग्यशाली कही जा सकती थी, कि लड़के उनसे डरते ही नहीं थे, बलकि उनका सम्मान भी करते थे, इस तरह के भाग्यशाली होने म कुछ अपने विशय, पर महारत हासिल होने का हाथ था तो कुछ मिस्म्रिनालिनी ठाकुर की मनुष्य के मनोविग ज्यान की समझ भी थी, वो अपने स्टुडेंट्स को केवल पढ़ा, देना और कोर्स पूरा कराने को ही अपनी ड्यूटी नहीं समझती थी, बलकि वो उनके बहुत नजदीक, रहने को भी अपनी ड्यूटी का एक महत्वपूर अंग समझती थी, हालां कि उनके साथियों को उनका ये व्यवहार काफी हग तक मजा किया लगता था, मिसेज, अरुन तो हसा करती थी, उनका कहना था, मिस्म्रिनालिनी ठाकुर, लेक्चरर के बजाए प कहना था कि जो बच्चे हम से शिक्षा लेने आते हैं हम उनके लिए पूरी तरह उत्तरदाई हैं, इसलिए हमें अपना करताव्य नेकनियती और इमानदारी से पूरा करना चाहिए, मिस्म्रिनालिनी ठाकुर के साथियों की सोचों से, अलग स्टुडेंट्स की अधिकतर सं उनके जैसी थी, उन्हें सच में किसी प्राइमरी स्कूल के टीचर की तरह मालूम होता था कि लड़के का पिता क्या करता है, कौन फीस माफी का अधिकारी है, कौन पढ़ाई के साथ पाटर टाइम जॉब करता है, आधी आधी, पता नहीं ये स्टुडेंट्स से नजदी की का परिनाम था या किसी अपराध की सजा की एक सुबह, काले जाने वालों ने लोहे के मुख्य दरवाजे के एक बोर्ड पर चाक से बड़े अक्षरों में लिखा देखा, आई लव मिस म्रिनालिनी ठाकुर, इस एक वाक्य को तीन बार कॉपी करने के बाद लिखने, वाले अपना वा क्लास का नाम बड़ी धिठाई से लिखा था, शशी कुमार सिंग, प्रथम वर्ष, विज्ञान सेक्षन बी, किसी नारे की सूरत में लिखा ये वाक्य औरों की तरह मिस म्रिनालिनी ठाकुर को अपनी ओरा कर्शित किये, बिना न रह सका, क्षैन भर को तो वह सन रह गई, उन्होंने चोर निगाहों से इधर उधर देखा, शायद कोई न होता तो वह अपनी सिल्क की साड़ी के पल्लू से वाक्य को मिटा देती, मगर स्टुडेंट, ग्रुप पर ग्रुप की शकल में आ रहे थे, बेतहाशा, धड़कते दिल को संभालती मिस म्रिनालिन ठाकुर स्टाफरूम तक पहुची और अंदर दाखिल, होने के बाद अपना सिर थामती हुई कुरसी पर गिर गई, यकीनन आप देखती हुई आई है, मिसेज, जैराज की आवाज मिस म्रिनालिनी ठाकुर को कहीं दूर से आती मालूम हुई, उन्होंने सिर उठा कर, भी देखा, भाई हमने क्या बहुतों ने देखा और देखते आ रहे हैं, दरसल लिखने वाले ने लिखा ही इसलिए है, कि लोग देखें, मिसेज जैराज, प्लीज इसे किसी तरह, मिस, म्रिनालिनी ठाकुर गिर गिर आई, तभी मिसेज आशिश और मिस रचना मिस, म्रिना फरूम में दाखिल हुई, कुछी देर के बाद रामलार चपरासी जाड़न, संभाली अपनी ड्यूटी निभाने आया तो मिस, म्रिनालिनी ठाकुर फॉरन उसकी ओर लपकी, और कानाफूसी वाले लहजे में बोली, रामलार, ये जाड़न लेकर जाओ और चाक से मेंगेट प मिस, म्रिनालिनी ठाकुर की आवाज फसी फिंसी लग रही थी, घबराए मत मिस ठाकुर, ये बात तो लड़कों में आपकी पसंदीदगी की दलील है, मिस चेरियान के लहजे में व्यंग्य साफ तौर पर जलक रहा था, अब तो यूँई होगा भाई, लड़के तो आपके दिवाने हैं, मिस तरन्नुम का लहजा दोधारी तलवार की तरह काट रहा था, मिस शमा अपना गाउन संभाले, मुसक्राती हुई अंदर दाखिल हुई और मिस म्रिनालिनी के नजदी का कर राजदारी से बोली, मिस म्रिनालिनी ठाकुर गेट पर, मिस म्रिनालिनी ठाकुर को अत्यांत भैवीत पाकर, मिसेज जैराज ने उनके करीब आ कर उनके कंदे पर हाथ रखते हुए कहा, कोई बात नहीं, मृनालिनी, टीचर और स्टुडेंट में तो आपके कथनानुसार एक आत्मिय संबंध होता है, फिर उन्होंने मिस्तर अन्नुम की ओर देखकर आंख द और बोली, कुछ स्टुडेंट इजहार के मामले में बढ़े, फ्रैंक होते हैं और होना भी चाहिए, क्यों मृनालिनी, आपका यही विचार है ना कि हमें स्टुडेंट्स को अपनी बात कहने की आजादी देनी चाहिए, मिसेज जैराज की इस बात पर मिस्मृनालिनी का च शी सिंग वही है नभी सेक्रान वाला, लंबा सा लड़का जो अकसर जीन्स पहने आता है, मिस रोशन ने पूछताच की, मिसेज गोयल ने उनके विचार को सही बताते हुए हामी भरी, वह तो बहुत प्यारा लड़का है, मिसेज गुपता बोली, बड़ा जीनियस है, ऐसे सवाल करता है कि आदमी चक्रा कर रह जाए, मिसेज का पारिया, जो फिजिक्स पढ़ाती थी बोली, मिसेज जैराज ने मृनालिनी को संबोधित करते हुए कहा, मृनालिनी आप तो अपने स्टुडेंट्स को उन लोगों से भी अच्छी तरह जानती होंगी, आप कि क्या र संभव है, मिसेज गुपता ने उनकी बात का समर्थन किया, सिर्फ संभव ही नहीं, यकीनन यही, बात है क्योंकि लिखने वाला इस तरह धिठाई से, अपना नाम हर्गेज नहीं लिख सकता था, मिसेज, जैराज ने फिर अपनी चोंच खोली, ये बात मिस, मृनालिनी को भी सही लगी, शशी सिंग के बारे में मिस मृनालिनी ठाकुर की राय बहुत अच्छी थी, हालांकि सेशन शुरू हुए तीन महीने ही गुजरे थे, लेकिन इस दौरान जिस बाकायदगी और तनमयता से उसने क्लासेज अटेंट की थी, वह शशी सिंग को मिस मृनालिनी के पसंदीदा स्टुडेंट्स में शामिल कराने के लिए काफी थी, लेक्चर वह अत्यंत तनमयता से सुनता और लेक्चर के मध्य ऐसे ऐसे प्रश्न करता, जिनकी उम्मीद एक तेज स्टुडेंट से ही की जा सकती थी, मिस मृनालिनी लेक्चर देना ही काफी नहीं समझती, थी बलकी असाइन्मेंट देना और उसे चेक करना भी जरूरी समझती थी, शशी सिंग कई बार अपना काम चेक कराने मिस मृनालिनी और मिस्टर अंशुमन के कॉमन रूम में आया था, वह जब भी आता, बड़े सलीके और सभ्यता के साथ, इस आने जाने के बीच मिस मृना हासिल की थी कि उसके माता पिता दक्षिन अफ्रीका में थे, वह यहां अपनी नानी के पास रहा करता था, शशी जैसे सभ्य स्टुडेंट से मिस मृनालिनी को इस किस्म की छिछोरी हरकत की उम्मीद भी नहीं थी, उन्हीं यकीन था कि यह हरकत किसी और की थी, मगर उसने शरार्तन या रंजिशन शशी सिंग का नाम लिख दिया था, बहराल, रामलाल ने कोई 15 मिनट बाद आकर ये समचार सुनाया कि मेंगेट पर से एक-एक शब्द मिटा आया है, मगर ये बताते हुए उसके चेहरे पर अजीब सी मुसक्राहट थी, मिस मृनालिनी ने अपने ह चोटा सा पस निकाल कर 20 रुपे का नोट रामलाल की ओर बढ़ा दिया, मगर बात तो फैल चुकी थी, न सिर्फ टीचरों, बलकी स्टुडेंट्स के बीच भी तरहत रह की बाते हो रही थी, घंटी बज गई, लड़के अपनी अपनी क्लासों में चले, गए, मृनालिनी भ पहली, बार क्लास में जाते हुए जिजख रही थी, उनके कदम लड़कडा रहे थे, लेकिन जाना तो था ही, सो, गई और लेक्चर दिया, लेक्चर के दौरान उनकी निगाह शशी सिंग पर भी, पढ़ी वह रोज की तरह तनमयता से सन रहा था, मिस, पढ़ी, वह रोज क की तरह तनमयता से सुन रहा था, मिस मृनालिनी लेक्चर देती रही, लेकिन आखे रोज की तरह लड़कों के चेहरों पर पढ़ने के बजाए, जुकी जुकी थी, पहली बार मिस मृनालिनी को क्लास के चेहरों पर दबी-दबी मुसक्राहटे दिखी, जैसे तैसे उनका अभिवादन किया और अपनी सीच पर बैठ गई जरा देर बाद मिस्टर अंशुमन खंखारे और चंद क्षणू की देरी के बाद उनकी आवाज मिस्म्रिनालिनी के कानों से टक्राई शशी सिंग से पूछा आपने ओ तो इन्हें भी पता चल गया मिस्मरिनालिनी ने आखों के कोने से मिस्टर अंशुमन की और देखते हुए सोचा और पहलू बदल कर बोली जी नहीं क्यूं मेरा विचार है ये किसी और की शरारत है शशी सिंग बहुत अच्छा लड़का है आपने पूछा तो होता आपके विचार के अनुसार अगर उसने नहीं लिखा तो संभव है उससे कोई सुराग मिल सके मिस्टर अंशुमन ने घंटी बजा कर चपरासी को बुलाया कुछ देर बाद शशी सिंग नीची निगही किये फाइल हाथ में लिया अंदर दाखिल हुआ मिस्टर अंशुमन कड़क कर बोले क्या तुम बता सकते हो ग अंशुमन सर की रौबदार आवाज गूंजी मैंने शशी ने कहा मिस्म्रिनालिनी चोंकी उन्होंने देखा शशी अपराद की स्वीकारुकती के बाद बड़े इत्मीनान से खड़ा था अंशुमन सर ने मिस्म्रिनालिनी की और देखा मानों उन की आँखे कह रही थी मिस् अंशुमन सर ने साफतोर पर पूछा यस सर बड़ी इत्मीनान से जवाब दिया गया यू इडियेट तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई अंशुमन दहारे वो कुर्सी से उठे और शशी के गोरे गोरे गाल ताबर तोर चांटों से सुर्ख कर दिये शशी सिर जुकाई किसी प्राइमरी कक्षा के बच्चे की तरह खड़ा पिटता रहा अंशुमन सर जिनका गुस्सा कालेज भर में मशहूर था जिस कदर हंगामा कर सकते थे उन्होंने किया उसके दो कारण हो सकते थे पहला तो खुद म्रिनालिनी में उनकी दिल्चस्पी और आकर्शन और दूसरा स्टुडेंट्स और साथियों से यह कहलवाने का शौप की अंशुमन सर बहुत सकत इंसान है शौर सुनकर अंशुमन सर के कमरे के दरवाजे पर भीर सी इकठी हो गई मगर अंशुमन सर ने बाहर निकल कर घुल की लगाई तो ज्यादा तर रफू चक कर हो गए मगर चंद किस्म के लड़के शशी की हिमायत में सीना तान कर आ गए मिस म्रिनालिनी बेहोश होने को थी मगर इस से पहले उन्होंने भयानक नजरों से शशी की ओर देखा और पूरी ताकत से चिलाई गेट आउट फ्राम हियर वह चुप चाप निकल गया और फिर कभी कालेज नहीं आ फिर भी मिस म्रिनालिनी को उसका खयाल कई बार आया इस घटना का फौरी और स्थाई परिनाम ये हुआ कि मिस म्रिनालिनी और उनके स्टुडेंट्स के बीच एक सीमा रेखा खींच गई बारा साल गुजर गए उस घटना को समय की दीमक अहिस्ता हिस्ता चाट गई मिस म्रिनालिनी की ओर से मायूस होकर शादी कर ली और कनादा चले गए कालेज में कई परिवर्तन आये मिस म्रिनालिनी ठाकुर अपनी योग्यता और अंथक परिश्रम के सहारे वाइस प्रिंसिपल के पद पर नियुक्त हो गई 12 साल पहले की 28 वर्षिय मिस म्रिनालिनी एक अधेर सम्मानिय औरत की शकल में बदल गई 12 साल बाद जन्वरी की एक सुबर चप्रासी ने मिस म्रिनालिनी को एक विजटिंग काद थमाते हुए कहा मैडम एक साहब आप से मिलने आये हैं मिस म्रिनालिनी जो चंद कागजात देखने में वियस्त थी काद देखे बिना बोली बुलाओ जरा देर बाद उच्छा क्वालिटी का लिबास पहने लंबे कद और भरे-भरे जिस्म वाला व्यक्ति अंदर दाखिल हुआ उन्होंने बिखरे हुए कागजात इकठा करते हुए कहा तशरीफ रखिये वो बैठ गया और जब मिस म्रिनालिनी ठाकुर कागजात इकठा करने के बाद उसकी उर मुखातिब हुई तो वो बहुत ही साफस उत्री अंग्रेजी में बोला आपने शायद मुझे पहचाना न मिस म्रिनालिनी ठाकुर एक लमहा को मुसकराई और फिर एक निगाह उसके चहरे पर डाल कर बोली पुराने स्टूडेंट हैं आप जी हाँ दरसल इतने बच्चे पढ़कर जा चुके हैं कि हर एक को याद रखना मुखिल है मिस म्रिनालिनी ठाकुर का, चहरा अपने स्टुडेंट्स के जिक्र के साथ दमक उठा, माफ कीजिएगा मैडम, बड़ा निजी सा सवाल है, वह खंखारा, मिस म्रिनालिनी चौकी, आप अब तक, मिस म्रिनालिनी ठाकुर है या, हाँ, अब तक मैं मिस म्रिनालिनी ठाकुर ही ह स्नेह उनके चेहरे से जलक रहा था आपने वाकई में नहीं पहचाना अब तक वह मुसक्रा कर बोला मिस मृनालिनी ने बहुत गौर से देखा और घनी मूंचों के पीछे से वह मासूम चेहरे वाला सभ्यसा शशी सिंगो भर आया क्या तुम शशी सिंग हो मस्तिष्क के किसी कोने में दुग का नाम तुरंत उनके होटों पर आ गया यस मैडम वह अपने पहचान लिये जाने पर खुश नजर आया ओव मिस मृनालिनी की समझ में कुछ ना आया क्या करें क्या कहें मैं डर रहा था अंशुमन सर न टकरा जाए कहीं वह बेतकल लुफी से बोल रहा था मिस मृनालिनी ठाक और शांत वह बिलकुल चुप थी मैं दक्षिन अफ्रीका चला गया था फिर वहां से डैडी ने अंकल के पास इंगलेंड भेज दिया अब सरजन बन चुका हूं और अपने देशा गया हूं मैं आपको कभी भू मुझे विश्वास था आप कभी ना कभी कहीं ना कहीं फिर मुझे मिलेंगी और वाकई आप मिल गई उसी जगह जहां मैं छोड़ कर गया था माइंड यू बॉय मिस मृनालिनी ने उसकी बेतकल लुफी पर कुछ नागवारी के साथ कहा मेरी मम्मी भी किसी हालत में ये अच्छा नहीं रहा मिस मृनालिनी ठाकुर ने देखा वह बड़े सलीके से मुसक्रा रहा था वह फार्स्ट येर का स्टोडेंट था पता नहीं कहां जा छिपा था आइस्टिल लव यू मिस मृनालिनी वह 12 साल बाद एक बार फिर अपने अपराध को स्वीकार रहा था अपनी मां को चूम कर उसके गले में बाहें डाल कर उससे अपने प्रेम का इजहार कर सकता है तो इतना अधिकार हर स्टुडेंट को है वह अपने रोहानी माता पिता से प्रेम कर सके क्या गलत क्या रहा हूं मिस म्रिनालिनी ठाकुर क्या गुरू से प्रेम की स्वीका रोकती अपराध है मैडम, मिस म्रिनालिनी ठाकुर ने हिरानी से देखा वह कै रहा था, अगर अंशुमन सर की तरह आपने भी इसे अपराध मान लिया तो ये वाकई में बड़ा दुखद होगा, मिस म्रिनालिनी अविश्वास से उसकी ओर देख रही थी, यस मैडम, I love you, उसने एक बार फिर स्वीकार किया, ओ डिया, भावनाओं के वेग से मिस, म्रिनालिनी की जुबान बूंगी हो चली थी, बिलकुल, उस मा की तरह जिसका बेटा सालों बाद घर लोट, आया हो